हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my YouTube channel. तो आज के वीडियो में हम ना समोसे बनाएंगे ना ही पकौड़े। आज हम बनाने वाले हैं सबके मन पसंदीदा और बहुत ही खस्ता aloo kachori की recipe. तो किस तरह से बनाई जाती है aloo kachori की recipe, डो में ऐसी कौन सी एक मेन चीज़ है जिससे हमारी जो kachori है वो खस्ता बनकर तैयार होती है, और उसके अलावा एक मज़ेदार सी जो इसकी फिलिंग है kachori की आलू वाली, वो भी हम घर में तैयार करेंगे जैसे बाज़ार वाले ऐड करते हैं। तो आप लोगों ने बस recipe को शुरू से लेकर एंड तक फॉलो करना, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। recipe अगर अच्छी लगती है वीडियो को लाइक करते जाएं, चैनल पर नहीं है चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए टाइम वेस्ट के बगैर हम अपनी इस मज़ेदार सी recipe को बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम यहाँ पर डो तैयार कर लेंगे। तो डो के लिए हमने दो कप मैदे का ले लिया जिसको हमने अच्छे से छान लिया, और उसके बाद हाफ़ टी स्पून इसमें नमक डाल देंगे और टू टेबल स्पून घी का शामिल कर देंगे। और घी देखिए हमने मेल्टेड लिया, ये डाल देंगे। और ये यहाँ पर आप लोगों ने अब बात को ध्यान से सुनना, हमने ये जो डो बना रहे हैं इसमें हम घी का यूज़ करेंगे, ऑयल का नहीं करेंगे, क्योंकि घी डालने से जो kachori और समोसे वगैरह वो बहुत ही खस्ता तैयार होते हैं। जो ऑलरेडी मैं रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, मैंने आपको उसमें भी बताया। तो घी ज़रूर ऐड कीजिएगा, तभी आपकी कचौरियाँ खस्ता तैयार होंगी, क्योंकि डो परफेक्ट होगी तो kachori खस्ता बनेगी। अब देखिए यहाँ पर हम इस तरह से अच्छे से मिक्स कर दिया सारी चीज़ों को। और अब जब आप मुट्ठी बंद करेंगे हाथ में मिक्सचर को लेकर, तो वो अच्छे से जो हमारा ये मैदा है वो टाइट से अच्छे से बाइंड होता हुआ आपको महसूस होगा। तो इसका मतलब आपकी जो यहाँ पर चीज़ें वो अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। और अब आप लोगों ने डो बना लेनी है इसकी। तो पानी यहाँ पर डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके, ये नहीं करना कि एक ही बारी में सारा एक पूरा गिलास पानी का डाल दें, ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, जितनी ज़रूरत महसूस हो उतना ही डालें, क्योंकि अगर आप एक ही बार में ज़्यादा डाल देंगे तो बाद में आपकी जो डो है वो ज़्यादा लूज़ हो जाएगी। लेकिन हमें डो लूज़ नहीं चाहिए, सॉफ्ट नॉर्मल सी डो हमें चाहिए। ये देखें जैसे आपको नज़र आ रहा होगा, हमने हाथों की मदद से अच्छे से इसे नीड करते हुए यानी कि गूंदते हुए अपनी एक ज़बरदस्त डो तैयार कर ली है। ये आपको नज़र आ रही होगी। देखें अभी हम डो को रख देते हैं साइड पर और अपनी फिलिंग तैयार कर लेते हैं, तब तक डो को भी थोड़ी सी रेस्ट मिल जाएगी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने अब यहाँ पर अपनी तैयार करनी है बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार फिलिंग। बाज़ार वाले kachori में फिलिंग इतनी ज़बरदस्त बनाते हैं, वो कैसे बनाते हैं अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले देखिए हमने यहाँ पर कढ़ाई ली है, इसमें टू टू थ्री टेबल स्पून हमने ऑयल का डाल दिया। उसके अलावा वन टेबल स्पून हमने साबुत धनिया डाला है जिसको हमने कूट लिया था, और वन टेबल स्पून ही साबुत ज़ीरा, और उसके अलावा दो से तीन अदद हरी मिर्चें ली हैं जिनको हमने गोल काट लिया। तो इसको हम अच्छे से मिक्स करते हैं और तकरीबन एक मिनट तक अच्छे से भूनेंगे जब तक ज़ीरा, धनिया और हरी मिर्ची अच्छे से फ्राई हो जाए। तो जब आप धनिया कूट कर डालेंगे तो उससे एक तो फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा और दूसरा खुशबू भी अच्छी आएगी। तो इसी तरीके से डालिएगा। अब साथ ही इसमें जाएगी यहाँ पर प्याज, एक अदद मीडियम साइज़ की प्याज ले लें आप लोग और इसको चॉप कर लें इस तरह से। ये हम इसमें डाल देंगे, इतनी काफ़ी है हमारे मिक्सचर के लिए। और उसके अलावा वन टीस्पून हमने यहाँ पर लहसुन अदरक लिया, बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं लिया, चॉप किया हुआ आपको नज़र आ रहा होगा। तो बिल्कुल बारीक वाला पेस्ट नहीं लेना जैसे हम अपने सालन में यूज़ करते हैं।
अब अच्छे से मिक्स करेंगे और लहसुन अदरक के पेस्ट की भी भुनाई कर लेंगे और उसके अलावा जो प्याज है वो भी सोटे हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा प्याज सोटे हो चुकी है। तो अब हम इसमें इस स्टेज पर डाल देंगे आलू। मैंने हाफ़ के जी आलू का लिया जिसको हमने बॉईल कर लिया था और उसके अलावा छील कर ठंडा होने रख दिया और फिर उसके बाद हमने इन्हें मैश कर लिया। ये आपको नज़र आ रहा होगा और बिल्कुल फ़ाइन हमने मैश किया है। जैसे हम समोसे के मिक्सचर में आलू को थोड़ा सा मोटा रखते हैं वैसे नहीं किया। ये आपको नज़र आ रहे होंगे बिल्कुल फ़ाइन हमने इनको अच्छे से मैश कर लिया। अब इसमें जाएंगे कुछ मसाले जिससे हमारी फिलिंग मज़ेदार तैयार होगी। तो half teaspoon red chilli powder, साथ ही half teaspoon red chilli flakes, उसके अलावा हाफ़ टी स्पून नमक लिया, आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें, और हाफ़ टी स्पून हल्दी। ये सारे स्पाइसेस भी आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से, और अगर आप लोग मिक्सचर ज़्यादा बना रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी के हिसाब से ऐड कर लें। साथ ही इसमें वन टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून हमने लिया ज़ीरा पाउडर का जो कि भुना हुआ है, और वन टीस्पून चाट मसाला डाल देंगे जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये सिंपल मसाले हैं जिससे हमारी फिलिंग बहुत ही ज़बरदस्त तैयार होगी। तो इसी तरह से आप एक एक स्टेप को फॉलो करते रहें। जैसे हमने पहले अपनी डो बनाई है ज़बरदस्त, ज़्यादा काम आप लोगों ने गौर से जो देखना वो डो में देखना, और उसके बाद जब हम अपनी kachori की लेयरिंग करेंगे तो वो वाला स्टेप भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको कह रही हूँ recipe को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। ये देखें अब आपको नज़र आ रहा होगा हमने अच्छे से सारे मसाले मिक्स कर लिए और देखें कितनी ज़बरदस्त हमारी फिलिंग तैयार हो चुकी है। अब जस्ट इसे यहाँ पर आप एक से दो मिनट के लिए भून लें अच्छे से मसाले को। तो इस तरह से पकाकर जब फिलिंग डालते हैं बहुत ही मज़ेदार लगती है। इससे पहले भी मैंने आप लोगों के साथ kachori की recipe शेयर की है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन वो हमने बहुत ही आसान तरीके से बनाई है और वो भी खस्ता तैयार हुई थी, और इसमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी और ये उससे भी ज़्यादा खस्ता होगी, गारंटी है मेरी। ये देखिए यहाँ पर अब फिलिंग हमारी तैयार हो चुकी है। फ्लेम को ऑफ कर दें और थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश कर देंगे खुशबू के लिए और खूबसूरती के लिए। तो इस तरह से अब धनिया को भी मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। फिलिंग को हम किसी भी बाउल में आप निकाल लें और फिलिंग को ठंडा होने के लिए रख दें। तब तक हम जो अपनी डो है यानी कि जो कचौरियाँ वो बनाना शुरू करते हैं। तो देखें यहाँ पर डो अब आपको महसूस हो रहा होगा, देखें कितनी सॉफ्टी सी और अच्छी सी हमारी डो तैयार हो चुकी है। इसे हाथों की मदद से एक बार फिर से नीड कर लें इस तरह से, और इस तरह से करने से हमारी कचौरियाँ बहुत ज़बरदस्त तैयार होने वाली हैं। बस ये देखें हमने कर लिया। अब आप लोगों ने क्या करना है, पहला काम इसके छोटे छोटे से पेड़े बना लें एक नॉर्मल साइज़ के, इस तरह से जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर अब आप लोगों ने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। असल जो सारा काम है, डो तो अच्छी आपने तैयार कर ली है, लेकिन अगर आप यहाँ पर स्किप कर देंगे तो आप लोगों से बहुत ब्लंडर हो जाएगा, तो जो कि मैं नहीं चाहती आप लोग करें, इसलिए वीडियो को तवज्जो से देखिएगा। और अगर आप लोगों को मेरी ये recipe अच्छी लगे aloo kachori की तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा और चैनल पर नहीं है चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। देखिए यहाँ पर पेड़े हमारे तैयार हो चुके हैं। तो अब हमने क्या करना है, सबसे पहले काउंटर पे थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लें और उसके बाद ये जो हमने अपना एक पेड़ा बनाया, छोटा सा बोल बनाया, इसको हाथ की मदद से प्रेस करेंगे और उसके बाद इसको बेल लेंगे ऐसे। इसकी एक नॉर्मल सी रोटी का साइज़ हम बेल लेंगे। तो बिल्कुल इजी हमारी ये recipe है, थोड़ी सी बस मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन kachori बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होगी। अब देखिए यहाँ पर हमारी जो एक नॉर्मल साइज़ की रोटी है तैयार हो चुकी है। अभी यहाँ पर ब्रश की मदद से या हाथ की मदद से आप लोग इस पर घी लगा दें, पूरी रोटी पे अच्छे से स्प्रेड करना और घी लगाने के बाद इस पर मैदा डस्ट कर दें और मैदा भी सारी साइड्स पर डस्ट करना है। अब इसके बाद इसको आप हाथ की मदद से पूरी रोटी पर फैला दें ऐसे। और जब आप लोग ये वाले स्टेप्स करेंगे तो आप लोगों की जो kachori है वो खस्ता बनेगी। ये देखिए इस तरह से। अब हमने क्या करना है, ये देखें जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, एक साइड से उठाएंगे और दूसरी साइड से, जैसे हम अपना घर में चौरस पराठा बनाते हैं सेम इसी तरह से आपने करना है। अब यहाँ पर ये देखें कवर कर दिया। अब आपने फिर से इस लेयर पे घी लगाना है और बार बार आपको बता रही हूँ ऑयल का यूज़ नहीं करेंगे। अगर आप लोगों ने अपनी कचौरियाँ खस्ता बनानी है तो घी का इस्तेमाल ही कीजिएगा। अब साथ ही फिर से हम इस पर मैदा डस्ट कर देंगे और हाथ की मदद से सारी साइड्स पे अच्छे से फैला लेना। और ये मैदा हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जो लेयर्स है वो आपस में जुड़ ना जाए, क्योंकि जब बाद में हम फ्राई करेंगे तो हमारी लेयर्स आपको देखें बिल्कुल बज़ाहिर नज़र आएंगी कि कितनी खस्ता और मज़ेदार होंगी। आप हाथ की मदद से हल्का सा प्रेस करें और अब फिर से इस लेयर पर घी लगाएं। और घी पे आपने ज़्यादा नहीं लगाना, मतलब ये नहीं कि ऊपर घी नज़र आ रहा हो एज it is सारा, अच्छे से बस ब्रश की मदद से आपने उसको एक लेयर लगानी है बस। और अब फिर से इस पर मैदा लगा देंगे, ये देखें ऐसे। और अब हमने यहाँ पर क्या करना है, घुमा लेते हैं इसको और अब बेलन की मदद से इसको फिर से बेल लेंगे। इस तरह से रोल करना है देखें बस। और सिंपल सिंपल से स्टेप्स हैं, बस तवज्जो से देख लेंगे तो बहुत ज़बरदस्त आपकी कचौरियाँ तैयार होने वाली है। और अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर भी आपने एक बात का ध्यान रखना है, अब हम इसे रोल करेंगे लेकिन आपने रोल ऐसे नहीं कर देना, टाइट रोल करना है, ऐसा ना हो कि बीच में जगह खाली रह जाए और ये जो आपका रोल है वो लूज़ रहे, इसलिए रोल को थोड़ा सा टाइट करके घुमाइएगा इस तरह से। देखें बिल्कुल परफेक्ट हमारा रोल बनकर तैयार हो चुका है। और अब हमने यहाँ पर क्या करना है, हमने इसकी अब यहाँ पर करनी है कटिंग। और देखें अब आपको वो लेयर्स इसकी नज़र आ रही होंगी, जितने लेयर्स इसमें बनेंगे उतनी ये kachori खस्ता बनकर तैयार होगी। बाज़ार में भी सेम ऐसी ही बनाई जाती है, तभी इतनी पसंद की जाती है। ये देखें माशाल्लाह से बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गई है। तो बाकी भी जो हमारा सारे पेड़े हमने बनाए हैं उनकी इसी तरह से कचौरियाँ ये तैयार करते हैं बॉल्स और कटिंग करके फिर बाकी की recipe को कंटिन्यू करते हैं। तो लीजिए सारी हमारी जो कचौरियाँ वो बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब हमने क्या करना है, इस तरह से हम लेंगे अपना जो हमने अभी कटिंग की थी एक पीस लेंगे और ये आप लोगों ने इस बात का ध्यान रखना है जो अंदर वाली साइड थी उसको आपने नीचे रखना है और जो बाहर वाली साइड थी उसको आपने ऊपर रखना है। मैंने आपको दिखा दिया, इस बात का भी आपने ध्यान रखना है। तो इस तरह से अब थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और इसको बेल लेंगे फिर से। और अब ज़्यादा नहीं बेलना, नॉर्मल सा साइज़ रखेंगे। और देखें यहाँ पर हम बेल चुके हैं। अब इसमें हम अपनी मज़ेदार सी फिलिंग ऐड कर देंगे। देखें फिलिंग बनाना भी बेहद आसान था। तो इससे पहले मैं आप लोगों के साथ बहुत रमज़ान स्पेशल रेसिपीज़ शेयर कर चुकी हूँ। रमज़ान का महीना स्टार्ट होने वाला है, तो आप लोग इन रेसिपीज़ को ज़रूर से देखें क्योंकि हर इफ्तार में कुछ नया खाने का दिल करता है। तो देखें अब यहाँ पर हम सिंपल पानी लगा रहे हैं, कुछ लोग मैदे की लोई भी लगाते हैं, लेकिन पानी लगा देंगे उससे भी हमारी ये जो kachori है वो अच्छे से बाइंड हो जाएगी। अब सेम ऐसे जैसे हमने अपनी जो मैंने आप लोगों से पहले kachori की recipe शेयर की थी उसमें इसी तरह से हमने अच्छे से पॉकेट की तरह इसे बंद किया था। ये देखें अब आपको मैं दिखा देती हूँ पास से, नीचे से देखें किस तरह फ्लावर टाइप लग रहा है और ऊपर से देखें अच्छे से। बस आप लोगों ने इसे बंद करना है क्योंकि अगर आप इसे अच्छे से बंद नहीं करेंगे तो kachori खुल सकती है। अब हमने क्या करना, बाकी की सारी कचौरियाँ ऐसी ही तैयार करते हैं और फिर हम इनकी फ्राइंग की तरफ चलते हैं। तो लीजिए देखें माशाल्लाह से हमारी बहुत ही ज़बरदस्त कचौरियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम इनकी फ्राइंग की तरफ चलते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए। तो ये हमने कढ़ाई में ऑयल ले लिया और ऑयल अभी मैं इसमें डाल रही हूँ तो आपको पता चल रहा होगा कि कितना गर्म है। ऑयल को आपने ज़्यादा गर्म नहीं करना, ये देखिए क्योंकि फ्राइंग में भी गलती हो जाती है लोगों से। ये आपको नज़र आ रहा होगा जस्ट माइल्ड छोटे छोटे से थोड़े थोड़े बबल्स आ रहे हैं, तो आपका ऑयल भी इतना ही गर्म होना चाहिए क्योंकि और फ्लेम आपकी मीडियम लो होनी चाहिए, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करनी। अगर फ्लेम आप हाई कर देंगे तो उसका पहला नुकसान तो ये होगा कि जो आपकी कचौरियाँ वो जल्दी से फ्राई हो जाएंगी, उनका कलर डार्क हो जाएगा। और दूसरा ये कि जो हमने इसमें इतनी मेहनत करके लेयर्स बनाई हैं वो लेयर्स को फ्राई होने में टाइम थोड़ा सा लगेगा, लेकिन अगर फ्लेम हाई कर देंगे तो उनको टाइम नहीं मिलेगा और फिर वो खस्ता सी लेयर्स खुल कर नहीं आएंगी, जिससे हमारी कचौरियों ने ज़बरदस्त बनना है। तो आप लोगों ने ख्याल रखना है इस बात का। तो जैसे मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग से बताया, पहला काम आपने डो ज़बरदस्त तैयार करनी है और दूसरा काम फिर जब लेयरिंग करेंगे उसको भी आपने ध्यान से अच्छे से फुल फुली फोकस करके बनाना है और उसके बाद यहाँ पर फ्राइंग में आपने फ्लेम को मीडियम लो रखना है, तभी आपकी ये kachori की खस्ता recipe तैयार होगी। तो लीजिए व्यूअर्स, माशाल्लाह से हमारी बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार aloo kachori बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी recipe अच्छी लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से प्यारे प्यारे से कमेंट किया करें। अब देखें माशाल्लाह से मैं आपको पास से दिखा दूं कितनी ज़बरदस्त और आपको ये लेयर्स नज़र आ रही होंगी, बहुत ही खस्ता kachori तैयार हो चुकी है। तो इससे पहले भी जो मैंने आप लोगों के साथ kachori की recipe शेयर किया उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लीजिए देखें माशाल्लाह से एक एक लेयर आपको खस्ता नज़र आ रही होगी। तो अब हम क्या करते हैं, बाकी भी सारी इसी तरीके से बनाते हैं और फिर डिश आउट करके आपसे मज़ेदार और खस्ता सी kachori की फाइनल लुक शेयर करते हैं। तो लीडर्स देखें माशाल्लाह सारी बहुत ही खस्ता और मज़ेदार aloo kachori बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसको उठाते हैं और तोड़ के देखते हैं। ये देखें माशाल्लाह से कितनी खस्ता सी लग रही है। और देखिए हमने जो इसकी फिलिंग तैयार किया माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त लग रही है। तो कचौरियाँ बहुत परफेक्ट हमारी तैयार हो चुकी हैं। हम इसको रायते के साथ सर्व कर रहे हैं, उसके अलावा इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं, जिसकी recipe मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो अगर आज से पहले आप लोगों ने मज़ेदार सी और खस्ता aloo kachori की recipe नहीं ट्राई की तो इसको ज़रूर से बनाएं। recipe अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नहीं है चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो फिर नेक्स्ट किसी मज़ेदार सी मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।